Hi guys, this is Sakshi and welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप double saree with double petticoat किस तरह से पहन सकते हैं। मैंने जो लास्ट वीडियो डाली थी एक single saree with double petticoat, वो आप लोगों को पसंद आई थी और आप लोगों ने पूछा भी था कि किस तरह से पहननी है, लेकिन उसमें ये प्रॉब्लम थी कि आप लोगों को मेरे कैमरा एंगल की वजह से नीचे वाला पोर्शन शो नहीं हो रहा था, उसमें कितना फ्लेयर है तो वो आप लोगों को शो नहीं हो रहा था। तो इस वाली वीडियो में मैंने वो वाली सारी की सारी कमियां पूरी करने की कोशिश की है। उसके बाद भी अगर आपको लगे कि कुछ रह गया है तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अब बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी वीडियो। लेकिन अगर उससे पहले आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, जो कि बिल्कुल फ्री है। Now move on to our video.
सबसे पहले हमें पहनना है पेटीकोट। मैंने ऑलरेडी एक पहना हुआ है, अब मैं दूसरा पहन रही हूँ। अब लास्ट वीडियो में मुझसे किसी ने पूछा था कि डबल पेटीकोट क्यों पहने, तो मैं बता दूं कि डबल पेटीकोट इसलिए पहने हैं ताकि हमारे जो साड़ी में जो हमने लहंगा लुक देने की कोशिश की है वो अच्छे से आए। लहंगा हमेशा फ्लफ़ी सा होता है, फूला फूला सा लगता है, तो उसके लिए हमने डबल पेटीकोट पहना है। और आप देख सकते हैं कि मैंने अपने जो पेटीकोट का स्ट्रिंग था वो एक का लेफ़्ट साइड और दूसरे का राइट साइड बांधा है। तो इसी तरह से बांधना है, वरना एक ही साइड बांधेंगे तो थोड़ा सा मोटा मोटा हो जाएगा। अब हमें साड़ी को layer by layer tuck in करते हुए बांधनी है। इस तरह से मैंने सेम पैटर्न आपको लास्ट वीडियो में भी दिखाया था, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप वो जाकर देख सकते हैं। उसमें मैंने सिंगल साड़ी का यूज़ किया था, बट इसमें मैं डबल साड़ी का यूज़ कर रही हूँ। अपनी प्लीट्स को अच्छे से बना लें। आप चाहें तो प्लीट्स पहले भी बनाकर रख सकते हैं और उसको सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर सकते हैं, तो आपको lehenga style साड़ी पहननी इजी हो जाएगी। ये आप देख सकते हैं मैं प्लीट्स को लेयर बाय लेयर बनाती जा रही हूँ और टग इन करती जा रही हूँ। सेम पैटर्न आपको पूरा एंड तक करना है जब तक आपकी साड़ी ख़त्म नहीं हो जाती है। और ध्यान रखें कि साड़ी को उसी के अकॉर्डिंग प्लीट्स बनाएं कि आपकी प्लीट्स जो हैं एंड तक, मतलब आपका पूरा का पूरा पेटीकोट कवर कर लें और एक अच्छा सा राउंड दें। ये आप देख सकते हैं। और मैं बनाते बनाते थोड़ी सी थक गई थी, तो यहाँ पर अब मेरी पूरी प्लीट्स अच्छे से बन चुकी हैं। अब मैं इनको कर रही हूँ एडजस्ट। ये थोड़ा सा पीछे वाला पोर्शन भी कर लेते हैं, बना लेते हैं, और ये पूरे बन चुकी हैं। और लास्ट टाइम ये प्रॉब्लम थी कि आपको नीचे वाला पोर्शन दिखाई नहीं दे रहा था, फ्लेयर नज़र नहीं आ रहा था, तो आप इसमें देख सकते हैं अच्छे से बहुत ही अच्छा फ्लेयर आया है। अब मैं यूज़ करूँगी सेकंड साड़ी। सेकंड साड़ी में जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है मैंने उसी की बहुत सारी प्लीट्स बना ली हैं और इसी को मैं टग इन कर लूँगी। आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग प्लीट्स बनाकर टग इन करें।
ये मैंने अच्छे से प्लीट्स बनाकर आप सेफ्टी पिन लगा लें ताकि आपकी प्लीट्स बिल्कुल भी ना हिले और इसको टग इन कर लें अच्छे से। और अब पीछे से जैसे हम साड़ी का पल्लू लेते हैं उसी तरह से अपनी साड़ी का पल्लू लेना है और हमें अपने लेफ़्ट शोल्डर पर डाल लेना है। और नॉर्मल जैसे हम पल्लू लेते हैं साड़ी का वैसे ही प्लीट्स बनाकर इसको भी लेना है और सेफ्टी पिन से सिक्योर करना ना भूलें, वरना आपकी प्लीट्स ख़राब हो सकती हैं। अब मैंने यहाँ पर ही नॉर्मल प्लीट्स की हेल्प से अपना पल्लू सेट कर लूँगी, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और ये पीछे से इस तरह से हमारा लुक आएगी जैसे बिल्कुल लहंगे में आती है। और ये है इसकी फाइनल लुक। और इस बारी मैंने पूरी की पूरी लुक आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश की है और कॉम्बिनेशन भी ऐसा लिया है जो बहुत ही मेरे को तो बहुत ही अच्छा लगा, गोल्डन और मरून कलर का कॉम्बिनेशन। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। और ये है इसकी फाइनल लुक, पीछे से बिल्कुल लहंगे वाली है और आगे से साड़ी है।
तो गाइज ये थी वीडियो कि आपको किस तरह से साड़ी पहननी है, पार्टी वेयर style है। आप दो साड़ियों का यूज करके लहंगा style में कन्वर्ट कर कर अपनी साड़ी को बहुत ही अच्छे से लुक देकर पहन सकते हैं। I hope कि आप लोगों को पसंद आई होगी। और अपने जिस सब्सक्राइबर का नाम आज मैं लेने वाली हूँ उनका नाम है शिखा दोषी। तो कंग्रेचुलेशंस टू you शिखा। और आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल भी जरूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरी वीडियोज़ की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। And always take care of yourself. Bye.